किस परकार हलका टच करने से इनका पत्ता हो या इनका लट हो या इनका विच्चा हो यह हमारे शरीर को फुला देता है और इनके सहन हम नहीं कर सकते हैं और यह पूरा खुजली होने लगता है तो इससे बचने के लिए हम लोग देशी जुगाड किये हुए हैं तो देखिए आजाए चलिए आज मैं एक ऐसा पोदा दिखाऊंगा जो कि हलका साभी टच करने से हमारा सरीर फुरा फुजरी होने लगता है और बड़ा-बड़ा फूल जाता है तो चलिए मैं दिखाऊंगा कि कैसे होता है इसका पोदा बने रेवलेश पर देखें तो हम जा रहे हैं जहा इसका जाड है जो कि हलका साभी टच होने से हमारा सरीर फुजराने लगता है तो देखिए सामने कुछ फूल का बगीचा है जो बहुत बड़का फूल का बगीचा है और आगे उसका लट है तो मैं दिखाऊंगा कि उसका लट किस तरह होता है जो कि सरीर में टच होने से हमा प्रसजर लगता है कि संद्ध इसका जाड़ होता है ये पोधा का जोकि ले अना धर हम फूरल के बगी के विज को एक यह जाड़ी है कि हमारे से तूचने से हमारे स्वांस है अहला है तोड़के ये लगए पैसफ औहु चोटा सा फूल के बगीचा में निकला है तो देखें हम लोग इसे अभी साप कर रहे हैं बगीचा को और हम दिखाएंगे कि इसका लट की तरह होता है और कितना बढ़का होता है तो हम अभी साथ कर रहे हैं जो सामें उनका च्टा च्टा पोदा है उसको हम नीचे की और कर दे रहे हैं और हम इस पस्ट रूप से दिखाएंगे कि उसका जाड कितना बढ़का होता है जो की सरीर में टच होने से ही हमारा सरीर पुरा खुझली होने लगता है और ये देखे फाइनली वही जाड़ी है जो की हमारा Сरीर में लगने से खुझली होने लगता है यह फूल के बवीचा के बीच के अंदर यह उत्पन होती निकला है दिखिए अपना सुन्दर दिख रहा है यह वही पोदा है जो कि हलका शरीर में तच होने से हमारे सरीर को फुझली होने लगता है तो देखिए हम साब कर दिये हैं इसको पूरी तरह से कि यह इसका पोदा है देखिए इसका पोदा जाड़ी में आया हुआ है और लेका च्टा-च्टा-भी फर भी पकड़ा है मने बिच्चा भी तो हम अभी आपको दिखाएंगे कि इसको थोड़ा सा भी टच करने से हमारा सरीर इस तरह जलन होने लगता है और खुजली टाइब का फूल जाता है तो और हम आपको तोड़ के दिखाएंगे और लगा के दिखाएंगे कि इसको छूने से कैसे हमारा सरीर पूरा कुट कट आने लगता है तो मैं आभी दिखाओंगा कि इंप आतासमी करने से इनका पत्ता हमारे सरीर में पूरा हुजलीन लगता है और फोल जाता है रहे है अभी कि लिए आता को जरे कहु enslaved लिया है और आपको दिखाएंगे इसको लगा कि कैसे अलकाar भी करने से हमारा सरीर में फुझली हो जाता है यह एक इसा पता है जो की हलका भी हमारे सरीर में टच होने से यह सरीर पुरा खुल खुल जाता है तो देखिए हम लोग तोड़ के लाए हैं और इसको हम अभी लगा के दिखाएंगे कि कैसे फुलता है शरीर में और आप सहन ही कर सक फूल जाएगा और यह इसका बिच्चा है कितना चोटा चोटा बिच्चा है यह बिच्चा भी जिदी हलका टच करेंगे तो सरीर हमारा पूरा इक कुट कुटाने लगएगा और फूल जाएगा तो देखिए हमादी आपको डेमो करके दिखाएंगे यह देखिए यही वह पत्ता है जो कि हलका सा भी सरीर में टच होने से हमारा सरीर फुल जाता है और पुरा पुल कुलाने लगता है और हम सहन नहीं कर सकते हैं तो देखे ये पत्ता से मैं आपको लगा के दिखाऊंगा कि सरी में कैसे लग जाने से ये सरी को पुला देता है तो देखे हम पत्ता को तोड़के दिखाएंगे डेमो करके ये देखे पत्ता है और हम अपना ये सरी हाथ में लगा रहे हैं और देखे ही कैसे फुला देगा हम निदेशेma में गुल कुला रहा है और घुजी चण्वे बाद यू आत फूल जाए गया साधोरा जलन होगा लेकिन आप तो सहन करना पड़ेगा तो देखिए हम अपना हाथ में लगा लिये हैं और खीषे चन्व के बाद हमेरा फूल जाए拜拜 और ये पुरा कुलकुला रहा है देखें मेरा हाँ और इसे हम लगा लिए तो देखें कुछ इछनों के बाद ये फुलना चालू हो जाएगा जो कि बहुत ही भैंकर पता है ये हलका सभी शरी में टच होने से ये पुरा शरीर को फुला देता है और ये देखिए कैसे ये फुलना चालू हो गया ये देखें कितना वड़कार का बिंदा बिंदा टाइब का फुल गया है और ये साइड भी देखें कितना बिंदा बिंदा टाइब का फुल जाता है तो इसी प्रकार का ये पत्ता हलका सभी शरीर में टच हो जाने से ये कि कि यह कितना बड़का फुल गया, आप देख सकते हैं, और ये चारों तरफ मैं घुमा के दिखाऊंगा कि कितना बड़कार बिंदु में ये फुल चुका है और कितना बड़ा-बड़ा में फुल चुका है, तो इसी परकार हलका सा भी शरीर में टूच होने से चाहे इनका पत्ता हो या लत हो या इनका बीच हो या पुरा सरीर को फूला देता है और ये कितना बड़का उड़का बिंदा में हो जाता है और ये पुरा जलन होने लगता है अगर आपका सरीर में कहीं भी ये इसका पत्ता टच हुआ तो ये तुरंत फूल जाता है और ये पुरा बड़ा हो जाता है और जलन होने लगता है तो हम लोग इसे बचने के लिए एक देशी जुगाड किये हुए हैं जो तुरंत ही छुड़ जाता है लगाने से और भी बड़ा बड़ा हो रहा है दिखिए जो हम लगाए थे पत्ता उनसे कितना जल्दी ये फूल गया जोकि बहुत ही भेंकर लग रहा देखने में और बहुत ही जलन कर रहा है तो आप इस तरह का जलन से आप सहन ही कर सकेगा तो हम लोग देखिए अभी इसमें दवाई ल लगाते हैं सारी में टच उने से हमारा सली को पूरा ठुला देता है और आप सहन नहीं कर सकियागा तो देखिए हम लगाये हुए थे तो कैसे ये फूल चुका है कितना बड़ा बड़ा फुल चुका है यह देखिया कितना रोया हो गया है और बिंदा बिंदा में हो गया है तो हम इसे अभी दवाई लगाएंगे जो कि हम लोग देशी जुगण कहते हैं अगर आपको इस तरह का सरीर में सट जाए तो आप सुई बगरे मत लिजिए आपको गया का गबर है तो इसी का परियोग किजिए तो देखिए हम अभी इसके उपर लेप देने वाले हैं तो यह देखिए जहां फूला हुआ है उसे हम गया का गबर देखिए लेप देंगे और कुछी चणों के बाद यह जो फूला हुआ है वह तुरण छुट जाएगा और जलन दे रहा है वह भी बंद हो जाएगा तो देखिए हम यह गाय का गोबर लेज दे रहे हैं इनके उफर जहां हम लगाये हुए थे पत्ता को यह पूरी तरह से लेब देंगे तो मूट रही भी नहीं था जहां लगाए हुए थे हैं वहां हम पूरी तरह से लेब देंगे देखें कुछी चुनों के बाद जो मेरा फुला हुआ था जहां जलन कर रहा था वो बंद हो जाएंगे तो इस तरह का देखें हम लगा दिये इस परकार आपको गोबर लगा लेना है है जो हम हम मेरा हाथ में फुला हुआ था मैं आपको दिखाऊंगा कि फुला हुआ है वह नॉर्मल हो जाएगा और जो जलन कर रहा था वह मेरा छुड़ जाएगा तो देखिए मैं जिसको लगाए हुए हम अलकुशी लगा इनको पर लगा देखिए मेरा जो हाथ में फुला हुआ था यह छुड़ जाएगा और जलन दे रहा था वह भी छुड़ जाएगा तो देखिए हम कैसे लगा लिए है यह गाय का गोबर है गोमता का गोबर तो देखिए हम लगा वैसे टे सिखble देखिए जया कि दिखारी ऑद्री आए और जो मेरा फुला वा था यह देखिए वह गायब होचुका यह थे पुला हुआ था नहीं दिख रहा है तो में और ये मेरा दिखे फूला हुआ गायव हो चुका है तो इस तरह का आप गया का गोबर लगाय रिले से आपका जो फूला हुआ है वह कुछी छोनों में आपको गायव हो जाएगा गढ़ जाएगा देखिए हम जो लगाय हुए थे यह पूरी तरह से मेरा यह यह पुला हुआ था यह मेरा हाथ में छुड़ चुका है तो इस तरह का आप गोबर लगा ले किजिएगा जो तुरत ही आपको आपके हाथ को जो फुला हुआ है वह छुठ जाएगा जो की बहुत ऑसान तरीका है और कम खर्च है तो देखे मेरा हाथ में छुठ गया है तो देखे है यही ओ पत्ता है जो कि शरीर में लगने से हमारा शरीर को फुला देता है तो अब Зна même कि कैसे ये सरी में फुला देता है तो ये पत्ता का नाम जानी हम लोग क्या काते हैं तो हम लोग इसे लोकल भासा में अलकुसी काते हैं ये अलकुसी का जाड़ है देखिए और इसका पत्ता कितना रोया रोया होता है और इसका जो देखे डाट है डाट में भी रोया रोया है और जो इसका फल रता फल में भी रोया रोया होता है और हलका सा भी सरी में टच हो जाने से हमारा सरी को फुरा फुरा देता है तो मेरा वीडियो किस तरह लगा अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं इस तरह का वीडियो आप सब को दिखा सकूं तो चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में ठैंक्यू